हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे class 12 कक्षा बारह का विषय political science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान का पार्ट दो, जिसका नाम है the end of bipolarity, दो ध्रुवीयता का अंत। इसके कुछ टॉपिक हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं बच्चों, और जैसा कि हमने देखा था शॉक थेरेपी, अब हम इसे मतलब इसके आधे टॉपिक हम पार्ट वन में पढ़ चुके हैं और आधे टॉपिक जिसके बच्चे हम पार्ट टू में पढ़ रहे हैं। शॉक थेरेपी, शॉक थेरेपी क्या है कि जब सोवियत संघ के पतन के बाद साम्यवादी देशों ने पूंजीवाद को अपनाया, यह साम्यवाद से पूंजीवाद की तरफ संक्रमण ही शॉक थेरेपी है। यानी कि जो जब जब सोवियत संघ का पतन हो गया, उसका विघटन हो गया, तो क्या हुआ, उसके जो देश थे उन्होंने क्या किया, साम्यवादी देशों ने क्या किया, साम्यवाद को छोड़ दिया और पूंजीवाद को अपना लिया। मतलब साम्यवाद का पूंजीवाद की तरफ संक्रमण शॉक थेरेपी कहलाया। रूस, मध्य एशिया के गणराज्यों और पूर्वी यूरोप के देशों में पूंजीवाद की ओर संक्रमण का एक खास मॉडल अपनाया गया। विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्देशित इस मॉडल को शॉक थेरेपी के नाम से जाना जाता है। शॉक थेरेपी के तहत क्या बदलाव किए गए? अब सभी देशों को पूंजीवाद अपनाना था कि शॉक थेरेपी के से क्या बदलाव हुए कि सोवियत संघ का तो विघटन हो गया, तो क्या हुआ था कि अब सभी देशों को पूंजीवाद अपनाना था, यानी कि सोवियत संघ के रिश्ते में जो सभी गणराज्य जो थे उनको भी कौन सा पूंजीवाद को अपनाना था, उनको साम्यवाद को छोड़कर उनको मतलब खत्म कर कर कौन सा कौन सी विचारधारा को अपनाना था, पूंजीवादी विचारधारा को अपनाना था। निजी स्वामित्व का महत्व बढ़ने लगा था। और जैसा कि हमने देखा कि अमेरिका में निजी उत्पादन के साधनों पर निजी निजी लोगों का मतलब स्वामित्व था, तो हमें मतलब क्या हुआ, निजी स्वामित्व को बढ़ावा मिला, उसका महत्व बढ़ने लगा, राज्य की संपदा का निजीकरण होने लगा। और राज्य की जो संपदा संपदा थी सोवियत संघ पे पहले साम्यवाद का शासन था, यानी कि सरकार का शासन था, तो उसके बाद में उसके पतन के बाद में सोवियत संघ के पतन के बाद में क्या हुआ, राज्य की जो संपदा जो कि उसकी संपत्ति थी उस पर क्या उसका क्या होने लगा, निजीकरण होने लगा, उसका स्वामित्व निजी हाथों में जाने लगा या उसका निजी हाथों में उसे दिया जाने लगा। खेती का तरीका बदल रहा था और खेती करने का तरीका बदल रहा था, कृषि करने का तरीका बदल रहा था, व्यापार से ही विकास होगा ऐसा माना जा रहा था। और मतलब जैसे ही सोवियत संघ का विघटन हो गया, पतन हो गया, तो क्या हुआ, ऐसा माने जा, ऐसा माना जाने लगा कि अब तो है ना कृषि को बदल दे बदल कर व्यापार से ही विकास होगा, ऐसा माना जा रहा था कि कृषि के तरीकों को बदल दिया जाए, जो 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 पुराने तरीकों से कृषि की जा रही है उनको ख़त्म करके नए तरीकों को अपनाया जाए कृषि करने के लिए, और व्यापार से ही विकास होगा और व्यापार को बढ़ावा दिया जाएगा, तभी देश का विकास, राष्ट्रों का विकास या देशों का विकास होगा। मुक्त व्यापार को अपनाया गया, मुक्त मुक्त व्यापार यानी कि स्वतंत्र व्यापार को अपनाया गया। जो व्यापार करने से जो कर वर लगते थे उनको ख़त्म करके मुक्त व्यापार को अपनाया गया। पश्चिमी देशों से व्यापार को बढ़ाया गया और पश्चिमी देशों से जिस प्रकार हमने देखा कि एक ही अमेरिका ही एकमात्र महाशक्ति बचा, तो सोवियत संघ का तो पतन हो ही गया, तो पश्चिमी देशों से व्यापार को बढ़ावा दिया गया कि जो व्यापार है वो पूर्वी से पश्चिमी देशों के बीच में किया जाने लगा, उनको बढ़ावा दिया गया। शॉक थेरेपी के परिणाम, पूरे क्षेत्र की अर्थव्यवस्था तहस नहस हो गई। और जब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को अपनाया गया तो साम्यवादी विचारधारा को बिल्कुल खत्म कर दिया गया, तो पूंजीवादी विचारधारा के अनुरूप ढलने लगी, तो क्या हुआ, पूरी अर्थव्यवस्था तहस नहस हो गई। रूस का ढांचा चरमरा गया और जैसे ही देशों ने क्या किया, साम्यवादी विचारधारा को छोड़कर पूंजीवादी विचारधारा को अपनाना शुरू करा, तो रूस का ढांचा चरमरा गया, जनता बर्बाद होने लगी और जनता बर्बादी की तरफ बढ़ने लगी। जनता बर्बाद हो गई क्योंकि उन पर तो पहले से ही दबाव था, पहले से वो उस तरीके से ढल चुके थे साम्यवादी विचारधारा के अनुसार, और जैसे ही सोवियत संघ का पतन हुआ उन्हें पूंजीवादी विचारधारा की तरह तरह की तरह ढलना पड़ा, तो जनता बर्बाद होने लगी। नब्बे प्रतिशत उद्योगों को औने पौने दामों में निजी हाथों में बेच दिया गया और नब्बे प्रतिशत जो उद्योग थे वो पहले किसके हाथों में थे, सोवियत संघ के पतन से पहले वो साम्यवादी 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 लोगों के या सरकार के हाथों में थे वो उद्योग। अब जैसे ही सोवियत संघ का पतन हो गया तो उनको निजी हाथों में औने पौने यानी कि कम दामों में बेचा, निजी हाथों को दिया देने देने लगे या उनको निजी हाथों में बेच दिया गया। रूस की मुद्रा में गिरावट आई और उससे क्या हुआ, रूस की मुद्रा में गिरावट आई यानी कि रूस की मुद्रा का मूल्य गिर गया, महंगाई बढ़ गई, लोगों की जमा पूंजी जाती रही। और जैसे ही पूंजीवादी विचारधारा को विचारधारा को अपनाने लगे तो लोगों ने क्या किया, जो थोड़ी बहुत पूंजी जमा करके रखी थी, जो थोड़ा बहुत धन संचय करके रखा था, वह भी जाने लगा, यानी कि वह भी खर्च होने लगा क्योंकि महंगाई बढ़ी गई थी। खाद्यान्न का आयात करना पड़ा और खाद्यान्नों को दूसरे देशों से आयात करना पड़ा। माफिया वर्ग उभरा और माफिया वर्ग उभरा। भारत और सोवियत संघ के संबंध, भारत और सोवियत संघ के संबंध बहु बहुआयामी थे, दोनों के मधुर संबंध थे। सोवियत संघ ने हमेशा भारत की मदद की थी। आर्थिक संबंध, जैसे कि हमने देखा था कि जब है ना भारत और पाकिस्तान में युद्ध हुआ था तो हमने ना सोवियत संघ से मदद मांगी थी और उसने हमारी मदद भी की थी, जिसके लिए आलोचना आलोचकों ने क्या कहा था कि हम तो गुटनिरपेक्षता को हमने अपनाया ही नहीं है, मतलब भारत ने देश ने गुटनिरपेक्षता को अपनाया ही नहीं है और उन्होंने क्या कर रखा है, सोवियत संघ से संधि कर रखी कर रखी है, जबकि ऐसा नहीं था। उन्होंने बस पा, पाकिस्तान से हमने भारत देश ने क्या हुआ, पाकिस्तान से युद्ध के समय बस सोवियत संघ से मदद मांगी थी और उन्होंने हमारी मदद की थी और सोवियत संघ के और भारत के मधुर संबंध थे।
और सोवियत संघ ने हमेशा भारत की मदद की थी। आर्थिक संबंध, भारत के सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों को मदद की। जो सोवियत संघ है उसने क्या किया, भारत के जो सार्वजनिक क्षेत्र यानी कि जो गवर्नमेंट है, भारत की जो गवर्नमेंट कंपनियां हैं उनकी मदद की। भिलाई, बोकारो, विशाखापट्टनम के इस्पात कारखानों को तकनीकी सहायता दी। और भिलाई, बोकारो और विशाखापट्टनम के इस्पात के जो कारखाने हैं उनको तकनीकी यानी कि मशीनीकरण की तरफ सहायता दी, उन्होंने बहुत मदद की, तकनीकी वगैरह दी और मतलब बहुत सहायता की भारत देश की। विदेशी मुद्रा की कमी के दौरान रुपए को माध्यम बनाकर व्यापार किया और जब विदेशी मुद्रा की कमी आ गई तो रुपए को माध्यम बनाकर व्यापार भी किया। राजनीतिक संबंध, सोवियत संघ ने कश्मीर मामले में यूएनओ में भारत का समर्थन किया। और जब है ना भारत कश्मीर और पाकिस्तान के पाकिस्तान का जो मामला सामने आया तो क्या क्या हुआ, सोवियत संघ ने क्या किया, कश्मीर मामले में भारत का समर्थन किया। भारत के बुरे दिनों में हमेशा भारत की मदद की। और जब भारत के बुरे दिन आए यानी कि युद्ध, अकाल वगैरह, जो भारत पर जब किसी ने युद्ध किया या जब भी उसे सोवियत संघ की आवश्यकता पड़ी तो उसने हमेशा सोवियत संघ ने क्या हुआ, भारत की मदद की। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाक युद्ध के दौरान भारत की मदद की और उन्नीस सौ इकहत्तर में जब भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ तो उसके दौरान भी भारत की मदद की। सैन्य संबंध कैसे थे, भारत को हथियार दिए और सोवियत संघ ने क्या हुआ, भारत को कई बार कई युद्धों में हथियार भी दिए हैं। ऐसे समय में सैन्य सहायता दी जब कोई भी भारत की सैन्य सहायता देने के लिए तैयार नहीं था। और जब भारत को कोई भी सैन्य सहायता यानी कि सैनिक सहायता देने के लिए तैयार नहीं था तब भी सोवियत संघ ने क्या हुआ, भारत को सैनिक सहायताएं दी है। सांस्कृतिक संबंध, सोवियत संघ और भारत के सांस्कृतिक संबंध मजबूत थे। हिंदी फिल्में सोवियत संघ में लोकप्रिय हैं और जो भारत की जो हिंदी फिल्में जो भारत में बनाई जा रही थी वह सोवियत संघ में लोकप्रिय है। भारतीय लेखकों कलाकारों ने सोवियत संघ की यात्रा की है और जो भारतीय जो लेखक है और जो कलाकार उन्होंने क्या किया, सोवियत संघ की यात्राएं भी की है और सोवियत संघ की यात्रा का वर्णन भी किया है। और सोवियत संघ के कई लोगों ने भी भारत की भी यात्राएं की है और भारत का वहाँ पर वर्णन भी किया है। और भारत की जो फिल्में हैं, जो मूवीज़ हैं, उनको भी सोवियत संघ में बहुत, वह भी बहुत लोकप्रिय, उन्हें भी बहुत पसंद किया जाता है। सोवियत संघ और भारत के सांस्कृतिक संबंध भी मजबूत हैं। भारत और रूस के संबंध बताओ। दोनों के संबंध मधुर है, यानी कि दोनों के संबंध अच्छे हैं। किस प्रकार अच्छे हैं? रूस से हमारे संबंध हमेशा मजबूत रहे हैं। रूस हमारा सच्चा मित्र है। रूस ने हमेशा भारत की मदद की है, कभी हथियार देकर तो कभी क्रायोजेनिक रॉकेट देकर। रूस हमेशा भारत का मददगार रहा है। दोनों का एक ही सपना है, बहुध्रुवीय विश्व का। भारत और रूस दोनों चाहते हैं कि विश्व बहुध्रुवीय हो, अर्थात विश्व में कई शक्तियां मौजूद हो, सुरक्षा की सामूहिक जिम्मेदारी हो, अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों का बातचीत से निपटारा किया जाए, यानी कि युद्ध ना हो और युद्ध में विश्व को हानि न झेलनी पड़े।
दोनों के बीच समझौते। 2001 में दोनों के बीच सामरिक समझौते के रूप में 80 द्विपक्षीय समझौते हुए। दोनों देश ने देशों ने रक्षा व्यापार के क्षेत्र में कई समझौते किए हैं। व्यापार में बढ़ोतरी। दोनों के बीच में व्यापार पुराने समय से ही चलता आ रहा है। भारत रूस के हथियारों का दूसरा बड़ा खरीदार है। भारत रूस के भारत ने रूस जो हथियारों का जो निर्माण करता है ना उन उनको भारत ख, बहुत खरीदता है और दूसरा सबसे बड़ा खरीदार है। भारत के तेल के संकट के दिनों में रूस ने भारत को तेल आयात किया है और भारत भारत देश पर जब तेल का संकट आ गया तो रूस ने भारत को तेल विक्रय किया।